सूपर बात बच्चो आज कवीता तीन करेंगे पहले कख्षा में मैं इसका पहला बाग करवा चुकी हूँ जब उस कवीता का नाम था कवीता के भाने यहां दूसरा भाग है और कवीता का नाम है बात सीधी थी पर कवी कुवर नारायन अब इस कवीता में जो पर शब्द आया है वो विशेस अर्थ देता है पर एविकारी शब्दों में आता है एविकारी शब्द कोन से होते हैं मैं पहले भी बता चुकी हूँ और अब भी बता रहे हूँ जिन शब्दों के कार्ण या जिन शब्दों का लिंग वचन काल कारक क विकार रूप परिवर्थित नहीं होता उन एविकारी शब्दों को अवे कहते हैं या वो अवे होते हैं एमिन नहीं वैमिन खर्च लेकिन यहापर क्या आएगा उसकार्थ रूप परिवर्थित नहीं होता और उसी का दूसरा भाग है यहाँ पर निपात पर आता है निपात में विकारी एविकारी शब्दों के पांच भाग उते हैं जिसमें पहला है रिती वा चक्रिया विशेसर, संबंद बोधक, विश्मयदी बोधक, निपात तो इसी में निपात का जो प्रियोग किया गया है उसको कैसे प्रिभाशित करना है जिन एविकारी शब्दों के परियोग से वाक्या में विशेस बल का परियोग किया जाता है उन एविकारी शब्दों को निपात कहते हैं तो यहां पर जो पर शब्द आएगा वो विशेस बल देगा और उसी के आधार पर इस कविता का जो अर्थ हमेस पस्ट होता है अब यहां पर इस कविता में मोहावरे या बिम योजना का प्रियोग किया है तो मैं आपको यहां बिम भी स्पस्ट कर देती हूँ कि जब कविता को ये कावेरचना को पढ़ते समय हमारी आखों के सामने कोई बात सजीव या पर्टेक्स हो उठती है उसे बिम कहते है इस कविता में बिम का प्रियोग किया गया है और वो बिम इस परकार से है पहला है बात की चूड़ी मर जाना जिसका अर्थ है बात का परभावीन हो जाना या बात का आर्थिन हो जाना दूसरा है बात की पेच खुलना अर्थार्थ बात का बात में कसाउट करने होना या बात का आर्थिन होना तीसरा है बात का बन जाना अर्थार्थ सही बात को प्राप्ट करना या सही बात का बन जाना चोथा है बई पेच को कील की तरह ठोक देना बात को स्पस्ट करना पांचवा है बात का सरारती बच्चे की तरह खेलना तो बात का रैश्य पकड में आना ये थे इसमें बिम योजना इनी बिम की आधारपर और निपात की आधारपर मैं इस कविता को समझा रहे हूं वैसे तो निपात हमारे पद्यांस में कमी आते हैं लेकिन इस कविता में इस निपात का प्रियोग किया गया है जो इस परफास से है बात सीधी थी पर एक बार भाशा की चकर में जराटेडी फस गई प्रस्तूत पंक्तियां मैं आपको इसका सैप्रशंग भी साथ में बताते चलती हूं प्रस्तूत पंक्तियां हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक और वो भाग दों में संकलित कविता बात सीधी थी पर से अवत्रित की गई है जिसके कवी कुवर नारायन है प्रस्तूत पंक्तियों के माध्यम से कवी ने बताया है कि हमें उसी भाषा का प्रियोग करना चाहिए जिसके हमाएं पूरी जानकारी हो अर्थार्थ जिससे भाषा का हमें पूरा ग्यान हो उसी का हमें प्रियोग करना चाहिए इसमें कभी कहता है बात सीधी थी पर एक बार भाशा की चकर में जराटेडी फस गई कभी कहीं पर अपनी अभिव्यक्ति कर रहे थे और उन्होंने सीधी सहाज सरल भाशा का प्रियोग किया था लेकिन पता नहीं कहां से जो उनका कथ्य था या कथन था वो जटिल हो गया और उन्होंने ऐसी भाशा का प्रियोग कर लिया जिसका कभी को फूर्ण ग्यान नहीं था उसे पाने की कोशिस में अर्थार्थ सही अर्थ पाने की कोशिस में भाशा को उल्टा पुल्टा तोड़ा मरोडा घुमाया फिराया की बात या तो बने या फिर भाशा से भार आए कि कभी ने सही अर्थ पानने के लिए भाषा को उल्टा पुल्टा भी तोड़ा मरोड़ा भी और यह जानने का पूरा प्रियतन किया कि बही बात बन जाए यहां बात बनने का वही है कि भी बात करहसे आराम से खुल जाए या फिर भाषा से भाहर आ जाए या दूसरी भाषा का ही प्रियोग किया जाए लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचिदा होती चले गए लेकिन कवी कहता है कि मैं तो भाषा का सही अर्थ खोजने की कोशिस कर रहा था लेकिन गल्थ भाषा के प्रयोग में पढ़कर मैंने तो भाषा कोई आर्थी ने बना दिया तो इहां पर इसका मुख्य भावार्थ क्या है कि भई कवी कहना चाहता है कि जब तक हमें किसी भाषा की सही जानकारी नहीं होती तो हमें उस भाषा में अपने कथ्थे की या कथन की समिक्षा नहीं करनी चाहिए अर्था-र्था अपनी अभिव्यक्ति नहीं करनी चाहिए हमने अभिव्यक्ति उसी भाषा में करनी चाहिए जिसका हमें प्रुण रूप से ज्यानू अब इसका कलापक्ष है या भाग कावे सुंद्रिय है भाई ये भाश है बिल्कुल सहज और सरल है खड़ी बोली है इसमें अनेक मुहावरों का प्रियोग किया गया है जैसे बात का बन जाना या बात का पेचिदा होना तो इसे हम मुहावरा कह सकते है या बिमयोजना कह सकते है उर्दु शब्दावली का प्रियोग किया गया है और भई यहाँ पर अनुपरा सलंकार है तोड़ा मरोड़ा इस तरहें के जो शब्द हैं ये अनुपरा सलंकार के है और लेकिन इसे भाशा के साथ साथ यहाँ पुन की कि भाषा में तुरंट समझ में आ जाती है और वाई शांतरस है तो सारी मुष्किल को धारियस समझे भीना कवि कहता है कि मैंने ही शैणिश्यता का प्रयोग क्या चाहिए बिना और कठिन早 और मैं भाइच को खोलाएं कि वह में उसे और अधिक कस्ता चला गया अर्थार्थ बार्त का पूर्ण ग्यान नहीं था मुझे और उसको में पेच किते रहें तो यहां पेच आ गया जब इस पेच का प्रियोग हम कविता के अंदर करते हैं तो हमें मसीनरी में जितने भी पेच होते हैं उनकी भावना उनका विम हम हमारी आपकों के सामने आ जाता है इसलिए यहां पर चाक्षुख विम का प्रियोग किया है कभी कहता है सारी मुझकलों को ध्हर्यक से समझे बिना मैं पेच को खोलने की बजाए पेच खोलने का यहां आर्थ हैं कि भाशा के रहस्या को खोलने की बजाए या अपनी क्योंकि इस कर्तब पर मुझे साब सुनाई दे रही थी तमास बीनों की शाबासी और वह वह कवी कहता है कि जब मैं अपनी अभिवक्ती कर रहा था तो वहां मुझे लोगों की शाबासी सुन रही थी अर्थ अर्थ शुरोतागण को नहीं पता था कि जिस अभिवक्ती जि थे मेरी परसंसा कर रहे थे